तो क्या आप भी इस तरह से वीडियो को शूट करना चाहते हो जहाँ पे जब आप लोग पढ़ा रहे हो आपको व्हाइट बोर्ड की ज़रूरत हो तो उस समय आप व्हाइट बोर्ड पे पढ़ाओगे और जैसे ही आप लोगों को कुछ चीज़ें एक्सप्लेन करने की ज़रूरत हो तो इस तरह से सीन स्विच करके और हैंड की मूवमेंट या फिर जैसे अगर कुछ ऐसे सामान है आपके पास वो दिखाना है या कुछ भी दिखाना है तो उन सारी चीज़ों के लिए आप आसानी से सीन को स्विच करके पढ़ाना है और जैसे वापस से व्हाइट बोर्ड पे कुछ लिखने की ज़रूरत हो तो व्हाइट बोर्ड पे स्विच कर जाओ। तो इस तरह से अगर आप पढ़ाना चाहते हो तो फिर ये वीडियो आप लोगों के लिए आज के इस वीडियो में मैंने पूरी तरीके से एक्सप्लेन करा है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, मैं मनीष कुमार आप सभी लोगों का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में जैसा कि आप लोगों ने प्रीव्यू में देख लिया है कि हम लोग क्या बात करने वाले हैं, तो इससे पहले मैं एक चीज़ और बता देना चाहता हूं कि हमने लास्ट वीडियो बनाया था जिसमें हमने Green Screen इफेक्ट के बारे में बात की थी, तो उसी का आज ये नेक्स्ट वीडियो है। तो अगर आपको Green Screen इफेक्ट के बारे में नहीं पता है तो पहले लास्ट वाला वीडियो देख लेना। मैं यहाँ पे आई बटन में इधर या इधर लिंक दे दूंगा जहाँ भी आ रहा होगा, और अगर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक पड़ा होगा तो वहाँ से भी आप देख सकते हो। और मेरे हो सकता है कि आपको वेबकैम की या जो भी जब मैं फुल स्क्रीन पे आता हूँ तो आपकी क्वालिटी थोड़ी बहुत रिड्यूस मिलेगी, क्योंकि मैं अपने Mobile को एज अ वेबकैम यूज करता हूँ। अगर आपके पास वेबकैम होगा तो आपकी क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा बेटर प्रोड्यूस होने वाली है वीडियो की। तो चलिए लेट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और ओबीएस की सारी सेटिंग्स देखते हैं, जिसमें कि हमने हर एक चीज़ों को देखना है कि कैसे हम इस चीज़ को अचीव कर सकते हैं, जैसे मैंने अपनी सेटिंग्स करी है। देखो अभी भी मैं आसानी से एक सीन से दूसरे सीन पे स्विच कर ले रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह की वीडियो आप लोग भी अगर ये वीडियो पूरा देखते हो तो आसानी से बना पाओगे। जो हमारे unacademy के जितने टीचर्स होते हैं वो कुछ इसी तरह के सीन्स को स्विच करके यूज करते हैं। जब वो एक्सप्लेन करने के मोड में होते हैं तो फुल स्क्रीन पे आ जाते हैं, और जैसे उनको फिर कुछ लिखना होता है या कुछ करना होता है तो वो व्हाइट बोर्ड सेटअप पे चले जाते हैं। और ये करना बहुत ही आसान है, बिल्कुल ही सिमलेसली हो जाएगा। तो ओबीएस की सेटिंग्स मैं आप लोगों को अभी एक्सप्लेन करता हूँ। ऑल राइट, तो हम लोग अभी Laptop के स्क्रीन पे आ चुके हैं और यहाँ पे जब आप इनिशियली आओगे तो ओबीएस ओपन करना है, और ओबीएस जैसे ही आप ओपन करोगे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा अगर आपने कोई भी सीन नहीं ऐड कर रखा है। इसलिए मैं हर एक चीज़ को स्टार्टिंग से बता रहा हूँ। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, अगर unacademy के टीचर की तरह या किसी भी टीचर की तरह पढ़ाना है तो पहले यहाँ पे जाना है प्लस आइकन पे, और जो सबसे पहले हमें ऐड करना है वो है audio input capture. Audio input capture में आपको यहाँ पे ओके कर लेना है, ठीक है। और यहाँ से जाके आपको सिलेक्ट कर लेना है कि कौन सा आपका ऑडियो इनपुट कैप्चर यूज होने वाला है। तो जैसे मेरा यहाँ पे माइक्रोफोन, अरे ये वाला मैं यूज करने वाला हूँ, तो मैं इसको सेलेक्ट कर दूंगा और यहाँ से कर दूंगा ओके, ठीक है। अभी ये मेरा audio input capture device on हो चुका है। यहाँ पे देखो ये एक ऑलरेडी मेरा माइक ऑक्स करके कनेक्टेड था तो मैं अभी एक ही आवाज़ को यूज करूँगा। अगर दो आवाज़ को यूज करोगे तो हो सकता है कि आपको एक को सुनाई दे। तो अगर कोई आवाज़ को बंद करना है तो यहाँ पे सिंपली क्लिक कर दोगे तो ये आवाज़ आपकी बंद हो जाएगी और नीचे की जो हमारी ऑलरेडी ऐड की हुई थी माइक ऑक्स वो चल रही होगी, ठीक है। तो ये हो गया हमारा ऑडियो इनपुट कैप्चर। उसके बाद हमें करना है दूसरा चीज़, हमारा वीडियो कैप्चर डिवाइस ऑन करना है। तो वीडियो कैप्चर डिवाइस पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे ओके करना है। यहाँ पे अगर नाम देना चाहते हो कि वेब कैम तो आप नाम भी दे सकते हो। यहाँ पे मैंने नाम दे दिया वेब कैम, ओके कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा, देखो यहाँ पे। और यहाँ पे जैसे देख सकते हैं पीछे Green Screen, तो मैंने आप लोगों को बताया था, मैं आप लोगों को आज यही बताने वाला कि Green Screen का यूज कैसे करना है। तो यहाँ पे मैं एचपी जो मेरा Laptop का इनबिल्ट वेबकैम है वो ना यूज करके मैं यूज करना चाहूँगा। मैंने एक अपने Mobile को वेबकैम की तरह यूज करने के लिए इरिन इरियन वेबकैम का यूज कर रखा है। तो यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लूँगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं मेरे क्वालिटी कितनी इम्प्रूव हो गई है। इसको कर दूंगा मैं यहाँ पे ओके, ठीक है। अब ये आप इसको ऐसे माउस का लेफ्ट क्लिक करके कहीं भी ड्रैग कर सकते हो। अभी जो हमारा एक्स्ट्रा पोर्शन है उसको हम कर देंगे कट। तो कट करने के लिए क्या करना है कि अपने को ऑल्ट प्रेस करके रखना है और इसको ऐसे मूव करना है, जितना भी पार्ट आपको कट करना हो। ऑल्ट प्रेस करके रखेंगे, इसको मूव करेंगे, ऑल्ट प्रेस करके इस तरह से। मान लो कि मुझे इतना चाहिए तो मैं यहाँ पे अभी इसको यहाँ पे कॉर्नर में ला के रख दूंगा और अगर बड़ा करना होगा तो मैं इसको थोड़ा बड़ा कर लूँगा, ठीक है। इसके बाद अभी यही बात करना था कि जो हमारा Green Screen है वो हमें यहाँ पे मेरा कुछ भी ग्रीन पीछे ना दिखे, यहाँ पे कोई भी बैकग्राउंड ना दिखे, सिंपली मेरा जो वीडियो चलेगा वो चलेगा और पीछे में जो होगा वो बोर्ड, ब्लैक बोर्ड या व्हाइट बोर्ड जो भी हम जहाँ पे भी यूज करने वाले हैं। तो ये एक चीज़ तो हमने सेलेक्ट कर लिया। अब दूसरा चीज़ हमें सेलेक्ट करना होगा कि इस बेसिकली अब इसका हमारे को Green Screen इफेक्ट हटाना होगा। तो यहाँ पे क्या करेंगे कि जो हमने वेबकैम ऐड किया है इसमें राइट क्लिक करेंगे, फिल्टर में जाएंगे, फिल्टर के बाद प्लस आइकन और प्लस आइकन के बाद यहाँ पे जाना है हमें क्रोमा की, क्रोमा की पे सिलेक्ट कर लिया, इसको कर देना है ओके। अब यहाँ पे देख सकते हो कि ये पूरी तरीके से हमारे फेस को और जो बॉडी पार्ट को है उसको रीड कर ले रहा है। इसको कर देते हैं अभी क्लोज। तो यहाँ देख सकते हो कि अब मेरा जो है वो यहाँ पे वीडियो चलने लगा है। यहाँ पे कुछ भी आप लोग को नहीं दिख रहा होगा, मेरा कुछ भी ग्रीन वाले पार्ट में भी हाथ ले जा रहा हूँ तो कुछ भी ग्रीन नहीं दिख रहा है, ठीक है। अब क्या करने वाले हैं हम कि यहाँ पे हम अपना ऐड करने वाले हैं कोई भी जो हमारा पढ़ाने का सॉफ्टवेयर होगा। तो हम यहाँ पे करने वाले हैं यूज वन नोट का। और यहाँ पे आप दो, आपके पास दो ऑप्शंस होती है। जो फर्स्ट ऑप्शन होगी हमारे पास वो होगी कि या तो हम वीडियो कैप्चर को ऐड कर लें या सेकंड ऑप्शन होगी कि डिस्प्ले कैप्चर को यूज कर लें। तो आप लोगों में से मेरे से बहुत बार पूछते रहते हो कि मेरा विंडो कैप्चर काम नहीं कर रहा है। तो जब आपका विंडो कैप्चर काम नहीं करे तो आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है आपका डिस्प्ले कैप्चर। और कभी-कभी ये भी होता है कि विंडो कैप्चर में आप अगर उस विंडो को मिनिमाइज कर देते हो तो उस टाइम वो रीड नहीं करता है। तो यहाँ पे अभी हम विंडो कैप्चर डिवाइस अगर ऑन करेंगे तो देखो यहाँ पे विंडो कैप्चर इसको कर देते हैं ओके। अब यहाँ पे देखो हम रीड करने की कोशिश करेंगे, यहाँ पे मेरा वन नोट या कोई भी ऐसा सॉफ्टवेयर नहीं आ रहा है। तो वो इसलिए नहीं आ रहा है, तो वो इसलिए यहाँ पे नहीं आ रहा है क्योंकि हमने कुछ ऐड ही नहीं करा है अभी यहाँ पे। और देखो यहाँ पे नीचे में मेरे टास्क बार में ओपन ही नहीं है, तो मैं यहाँ पे जल्दी से ओपन कर लेता हूँ वन नोट। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने वन नोट को ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे इस, इस विंडो को अगर मिनिमाइज कर देंगे तो भी हमें नहीं दिखाएगा, तो इसे मिनिमाइज नहीं करना है, इसको ऐसे ही ओपन रहने देना है और जाना है ओबीएस के स्क्रीन पे। अब यहाँ पे देखते हैं कि आया कि नहीं, नहीं आया, इसको कैंसिल कर लेते हैं। फिर से इसको यहाँ पे डबल क्लिक करके ये देखो हमारा वन नोट का आ गया अभी पेज यहाँ पे ये, लेकिन अभी तक पूरी तरीके से रीड नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे क्या करना है कि कैप्चर मेथड जो है वो ऑटोमेटिक ना करके विंडोज टेन एंड अप कर देना है। इसके बाद ये हमारा पूरी तरीके से रीड करने लगा। और यहाँ पे देखो एक कैप्चर कर्सर होता है, तो आप लोग बहुत बार बोलते हो कि हमारा कैप कर्सर कैप्चर नहीं होता, इसको टिक करके रखना, अगर इसको अनटिक कर दोगे तो वो नहीं दिखेगा, ठीक है। इसको कर देते हैं ओके। अब यहाँ पे जो भी हम चीज़ लिखेंगे वो चीज़ यहाँ पे दिखना चाहिए। तो हम पहले चलते हैं वन नोट में, थोड़ी कुछ चीज़ें लिख के देखते हैं। यहाँ पे welcome to my YouTube channel, ठीक है, इस तरह से यहाँ पे हमने लिख दिया। अब हम जाते हैं यहाँ पे देखते हैं कि ओबीएस में क्या ये सारी चीज़ें रिफ्लेक्ट हो रही है। तो यहाँ पे आराम से देख सकते हो कि ये सारी चीज़ें रिफ्लेक्ट हो रही है, मतलब मेरा विंडो कैप्चर सही से काम कर रहा है। <coughs> अभी लेकिन ये जो जब हम किए ऐसा तो हमारा क्या हो गया कि वीडियो पीछे चला गया और जो भी चीज़ें हम बोल रहे हैं वो सारी चीज़ें पीछे चली गई और मैं दिख नहीं रहा हूँ यहाँ पे। तो क्या करना होगा कि सबसे पहले तो इसमें एक्स्ट्रा पोर्शन है जो हम नहीं दिखाना चाहते हैं, तो इसमें करेंगे ऑल्ट प्रेस करके इसको कट कर लेंगे। जैसे ये पोर्शन हम नहीं दिखाना चाहते हैं या फिर राइट साइड वाला पोर्शन भी हम नहीं दिखाना चाहते हैं, तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब इसको हमें क्या करना है, पहले तो हम इसको फुल स्क्रीन में कर लेते हैं। तो राइट क्लिक करना है, यहाँ पे जाना है ट्रांसफॉर्म में और यहाँ पे क्लिक कर देना है फिट टू स्क्रीन, या फिर कंट्रोल एफ से भी किया जा सकता है। इसके बाद अब देखो ये हमारा ऊपर में आ रहा है और हमारा वेबकैम नीचे चला गया, तो ये लेयरिंग होता है। तो लेयरिंग में क्या करना है कि विंडो कैप्चर को नीचे कर लेना है और वेबकैम को ऊपर कर लेना। अब देखो मेरा यहाँ पे वेबकैम चलने लगा और ये पीछे में जो भी हमारा व्हाइट बोर्ड या ब्लैक बोर्ड है, तो जैसे भी मैं अब पढ़ाऊँगा तो वो सारी चीज़ें बोर्ड पे दिखते रहेगी और ये कॉर्नर में मेरा वीडियो भी चलते रहेगा। तो इस तरह से हम लोग तो इस तरह से unacademy के जितने भी टीचर्स होते हैं या फिर अदर प्लेटफॉर्म के भी टीचर होते हैं, अगर वो अपना वीडियो शो करके पढ़ाना चाहते हैं तो वो इस तरह से अपना कॉर्नर में वीडियो चला देते हैं और यहाँ पे कुछ अपना वो व्हाइट बोर्ड पे या पीडीएफ इंपोर्ट करके पढ़ाना है या जैसे भी आपको पढ़ाना है, फिर यहाँ पे आप वो कर सकते हो।
इसमें क्या होता है कि जैसे अगर मान लो कि अभी तो ये सीन हो गया कि ठीक है, लेकिन अगर मान लो कि आपको अभी समझाना है, कोई चीज़ लिखा हुआ है बोर्ड पे, तो अभी आप चाहोगे कि मैं पूरे विंडो के स्क्रीन पे आ जाऊं और वहाँ पे पहले समझा लूँ चीज़ों को, क्वेश्चंस को, और उसके बाद फिर से वापस इस वाले विंडो पे आ जाऊँ, इस तरह से पढ़ाने वाले। जैसे भी यहाँ पे मैं लिखूँ कुछ तो वो बच्चों को दिखने लगे, ठीक है। तो वो सेटअप करने के लिए हमें क्या करना होगा कि यहाँ पे एक सीन ऐड करना होगा। तो प्लस करके एक सीन है, सीन टू इसका नाम दे देते हैं, अभी रहने देते हैं ऐसे ही। अब यहाँ पे हमें फिर से क्या ऐड करना पड़ेगा, हमें वीडियो ऐड करना पड़ेगा। इसमें दो चीज़ ऐड करना पड़ेगा, वीडियो कैप्चर डिवाइस, इसमें ऑलरेडी एग्जिस्टिंग वेबकैम है उसी को यूज करेंगे। इसके बाद इसको हम कर लेते हैं पहले कट, ऑल्ट प्रेस करके कट करने के लिए बताए थे, तो ऑल्ट प्रेस करके इसको कर लेना है हमें कट, जितना भी जिस पोर्शन को हमें नहीं चाहिए। इसके बाद राइट क्लिक करके क्या करना है, ट्रांसफॉर्म में जाके इसको कर लेना है फिट टू स्क्रीन, ठीक है। अब इस तरह से हम स्क्रीन पे आ गए, लेकिन स्क्रीन पे आ गए उसके बाद देखो यहाँ पे ये सारी चीज़ें हमारा क्या आ रहा है, ब्लैक आ रहा है। तो ब्लैक आ रहा है तो इसको सोल्व करने के लिए क्या करना है कि एक और चीज़ ऐड करना है, जैसे मैंने आप लोगों को बताया था। तो यहाँ पे एक ऐड करना पड़ेगा हमें इमेज, इमेज या फिर अगर आपको वीडियो चलाना है बैकएंड में तो आप वीडियो भी ऐड कर सकते हो। यहाँ पे हमने कर लिया इमेज, ओके कर देते हैं। अब हम ब्राउज करके ले आते हैं कि वो कौन सा इमेज हम रखना चाहते हैं बैकग्राउंड में। तो यहाँ से मैंने डाउनलोड में से एक अनस्प्लैश करके वेबसाइट है, वहाँ से मैंने डाउनलोड करा था, तो इसको कर लेते हैं ओपन, ठीक है। इसके बाद कर देते हैं ओके। अब ये देख सकते हो कि ये बहुत बड़ा है इमेज था तो ये बहुत बड़ा आ रहा है, तो इसको क्या करेंगे, फिर से ट्रांसफॉर्म करके क्या कर देंगे, फिट टू स्क्रीन। तो इस तरह से स्क्रीन पे ये फिट हो गया। अभी यहाँ पे देख सकते हैं कि कॉर्नर में थोड़ा थोड़ा ये रह गया, तो मैं क्या करूँगा कि इसको थोड़ा सा जूम करके बड़ा करने की कोशिश करूँगा। इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं, ठीक है। तो थोड़ा और जूम करना पड़ेगा क्योंकि ये मैं चाहता हूँ कि पूरे स्क्रीन में ये कवर हो जाए। इस तरह से ये कवर हो गया। अब मैंने आप लोगों को बताया था कि इसमें भी लेयरिंग होगा, तो हमें क्या करना है, वेबकैम को ऊपर कर लेना है और इमेज को नीचे कर लेना है। तो इस तरह से हमारे बैकएंड में अब यहाँ पे मैं ऐसे ही अभी कुछ लगा दिया हूँ, लेकिन यहाँ पे आप क्या लगाओगे, आप लगाओगे अपना जैसे क्लासरूम का इमेज या फिर कुछ ऐसा इमेज लगाओगे पढ़ाते वक्त। तो अभी जैसे आपने मान लो कि सीन वन में था, ये चीज़ यहाँ पे ऐसे चल रहा था, सब कुछ चल रहा था, आपने क्वेश्चन सोल्व कर रहा, आप क्वेश्चन सोल्व कर रहे थे स्क्रीन पे, अभी अचानक से आया कि कोई पार्ट को हमें ऐसा है कि एक्सप्लेन करना, अच्छे से एक्सप्लेन करना है, तो उस केस में क्या करना होगा, आपको आपको स्विच करना होगा और आप इंस्टेंटली स्विच करना चाहोगे। उसके लिए क्या करना है कि एक हॉट की होता है, तो सेटिंग में वो हमें हॉट की बनाना पड़ेगा। तो देखो यहाँ पे भी सेटिंग होता है नीचे में और एक यहाँ पे भी होता है, फाइल के अंदर जाएंगे, सेटिंग के अंदर जाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक हॉट की होता है, तो हॉट की पे क्लिक करेंगे।
इसके बाद हमें जाना है, यहाँ पे देखना है कि मेरा सीन वन और सीन टू कहाँ लिखा हुआ है। तो सीन वन यहाँ पे लिखा हुआ है, तो सीन वन को यहाँ पे पूछ रहा है कि स्विच टू सीन, अगर सीन को स्विच करना है तो क्या प्रेस करोगे कि आप स्विच कर जाओ। तो यहाँ पे नंबर वन जैसे मैंने प्रेस किया तो ये नंबर वन रीड कर लिया, ठीक है। और सीन टू में जाना है तो नंबर टू, तो हमने टू प्रेस कर दिया कीबोर्ड पे, तो ये हो गया नंबर टू। इसको कर देते हैं अप्लाई, इसको कर देते हैं ओके। अब देखना जैसे ही मैं टू प्रेस करूंगा मैं स्विच कर जाऊंगा, वन प्रेस करूंगा वापस से इस वाले स्क्रीन पे आ जाऊंगा। तो इस तरह से मैं आसानी से एक स्क्रीन से दूसरे स्क्रीन पे स्विच कर पा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं आप लोग को एक चीज़ और बता देना चाहूँगा कि जैसे ही आप अगर आप वीडियो को रिकॉर्ड कर रहे होगे तो उस समय आपको ये सारी जो स्क्रीन पे सेटिंग दिख रही है वो चीज़ें नहीं दिख रही होगी रिकॉर्डिंग के टाइम। तो जैसे जब एक्चुअल रिकॉर्डिंग चल रहा होगा तो आपको कुछ इस तरह का स्क्रीन दिख रहा होगा, कुछ इस तरह का स्क्रीन दिख रहा होगा। यहाँ पे आपके कॉर्नर ये वाले पार्ट में यहाँ पे आपका वीडियो चल रहा होगा, यहाँ पे अगर रिकॉर्डिंग होगा तो यहाँ पे आपका वीडियो चल रहा होगा, लेकिन वो आप लोगों को दिखेगा नहीं। तो आप लोगों ने मुझसे पूछा था कि सर मेरा वीडियो कॉर्नर में नहीं आता है, तो वो ओबीएस की ऐसी सेटिंग है कि वो आप लोगों को कॉर्नर में नहीं दिखेगा। <coughs> उसके लिए आपको एक एरिया सेलेक्ट कर लेना है कि इतने वाले पार्ट में मुझे नहीं लिखना है क्योंकि ये वाला जो पार्ट है वो मेरा वीडियो चल रहा होगा। इसके बाद जैसे ही अगर मान लो कि यहाँ पे अगर मैं टू प्रेस करता हूँ तो सीन जो स्विच होगा वो भी आप लोगों को नहीं दिखेगा। तो वो आपने टू प्रेस करा है मतलब कि आप बड़े से बोर्ड पे आके समझा रहे हो, और जैसे ही आपने वन प्रेस करा है इसका मतलब कि आप यहाँ पे ये छोटे वाले वीडियो में चल रहे हो। तो इसका रिकॉर्डिंग मैं आप लोगों को करके दिखाता हूँ और फिर आप लोगों को बताता हूँ कि कैसे दिखता है वो, ठीक है। तो यहाँ पे इसको मैं अभी मिटा देता हूँ फिलहाल के लिए क्योंकि यहाँ पे हमारा वीडियो चलने वाला है। अब मैंने यहाँ पे ओबीएस की एक्चुअल रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दी है। तो यहाँ पे अभी आप लोगों को ये सारे बोर्ड दिख रही है। अब मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे कुछ लिखता हूँ। तो जब मैं यहाँ पे लिख रहा होता हूँ तो जब मैं यहाँ पे लिख रहा होता हूँ तो यहाँ पे भी हमें ब्लैंक स्पेस ही मिलती है, ठीक है। यहाँ पे ये सारे जो पोर्शंस हैं यहाँ पे हमें एक्चुअल में ब्लैंक स्पेस ही मिलती है, लेकिन क्या हो रहा है कि यहाँ पे हमारा क्या चल रहा होता है, वीडियो चल रहा होता है। तो हम ये मान लेते हैं कि हमारा यहाँ पे क्या चल रहा होगा, वीडियो चल रहा होगा। तो इस पोर्शन पे अगर हम कुछ लिखते हैं तो हमारे स्टूडेंट पढ़ नहीं पाएंगे। अब चलो ठीक है, ये तो हमने मान लिया कि यहाँ पे जान लिया कि ओबीएस की सेटिंग्स में यहाँ पे हमें एक्चुअल में जब हम पेज पे पढ़ा रहे थे तो पेज दिख रहा होता है, लेकिन वहाँ पे क्या चल रहा होता है, वीडियो चल रहा होता है। तो वहाँ पे अगर आप कुछ लिखोगे तो वो छिप जाता है और आपके, क्योंकि ये बैकग्राउंड पीछे होता है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है कि जैसे मान लो आपने एक क्वेश्चन दिया अपने स्टूडेंट को कि कुछ क्वेश्चंस को उनको फैक्टराइज करना है, ठीक है। जैसे x square plus five x plus six equal to zero, कुछ इस तरह के क्वेश्चन आपने दिया। तो आपको तो पता है कि यहाँ पे आपका वीडियो चल रहा है, तो आपको जो ये पूरा इंटायर बोर्ड मिला, बाकी जो पोर्शन छोड़ के ये वाला, तो इतने में आप कुछ भी पढ़ाओगे तो हो जाएगा। अब जैसे ये क्वेश्चन आपने दे दिया, अब आपको क्या करना है कि अब आपको एक्सप्लेन करना है चीज़ों को। तो एक्सप्लेन करना है तो आप किस मोड में चले जाओगे, एक्सप्लेन वाले मोड में। और एक्सप्लेन वाले मोड में कैसे जाते हैं, तो बस यहाँ पे हमने चेंज कर दिया, टू प्रेस कर दिया, अभी हम एक्सप्लेन वाले मोड में आ गए हैं।
यहाँ पे अब मैं जो भी चीज़ आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा, जैसे बोलूंगा कि स्प्लिटिंग इनटू मिडिल टर्म्स करके इस क्वेश्चन को सोल्व करना है, तो क्या करना है कि फाइव एक्स को दो पार्ट में इस तरह से स्प्लिट करना है कि मल्टीप्लाई करें तो सिक्स आ जाए। तो इन सारी चीज़ों को मैंने अभी एक्सप्लेन कर लिया। अब जैसे ही मैंने इन सारी चीज़ों को एक्सप्लेन किया, अब क्या करना होगा, मुझे वापस से जाना होगा अपने इस व्हाइट बोर्ड पे। व्हाइट बोर्ड पे आने के लिए वन प्रेस करेंगे, ठीक है। अब मैं व्हाइट बोर्ड कंडीशन में आ चुका हूँ, मुझे ये सारी चीज़ें दिख नहीं रही होगी। ये अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हैं कि मुझे दिखेगी स्क्रीन पे, तो आपको ये स्क्रीन पे दिखेगी नहीं, लेकिन ये बैकएंड में होते रहेगी, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपने एक्सप्लेन करना है कि इसको स्प्लिट करने के लिए आपने जो भी बता दिया कि इसको दो पार्ट में इस तरह से स्प्लिट करो कि वो फर्स्ट और थर्ड का मल्टीप्लिकेशन बन जाए। तो यहाँ से अभी आपने इन सारी चीज़ों को कर लिया, ठीक है। तो इस तरह से अगर आप पढ़ाओगे, अब आपने क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया, यहाँ पे आंसर आ गया, ठीक है। अब आपको बात करना है स्टूडेंट से कि चलो अभी किसने कितने सॉल्व करे, तो इस तरह से फिर आप क्या करोगे, सीन स्विच करोगे। तो सीन स्विच करने के लिए मैंने यहाँ पे क्या बताया था कि टू प्रेस कर दो और सीन आप स्विच कर जाओगे। यहाँ से अब मैं फिर से आप लोगों से इंटरेक्टिव बात करने के मोड में आ गया हूँ, लेकिन ये चीज़ मैं फिर से बता दे रहा हूँ कि आपको जो आपकी Laptop की स्क्रीन होगी उस पर आपको नहीं दिख रही है, आपको आपके आ, आपके स्क्रीन पे वन नोट या पीडीएफ पीपीटी जो भी खुला होगा वही दिख रहा होगा, लेकिन आप बैकएंड में ये सारी चीज़ें हो रही है, ठीक है, वो रिकॉर्डिंग चल रही है। तो आशा करते हैं कि ये वीडियो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मिलते हैं अब अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय।